हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं अमित सैनी। स्वागत है आपका सड्डा फ़ूड अड्डा में, जहां मैं आपके लिए टेस्टी रेसिपीज़ लेकर आता रहता हूं। तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं मटर पुलाव की रेसिपी। आइए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने एक ये बर्तन ले लिया है और ये मैंने लिया है एक गिलास चावल। चावलों को मैंने बर्तन में डाल दिया है। अब चावलों को हम अच्छे से धो करके साफ़ कर लेंगे। चावलों को हमें दो से तीन बार धोना है, जब तक कि चावलों के ऊपर से जो हमारा वो स्टार्च निकलता है वो साफ़ ना हो जाए। चावल हमारे धो करके बिल्कुल रेडी हैं। आइए अब इसमें पानी हम डालते हैं और चावलों को 10 मिनट के लिए भिगो कर रख देते हैं। और चावलों में पानी हमें उतना डालना है जिससे चावल हमारे अच्छे से डूब जाएँ। आइए तब तक हम जो है प्याज काट लेते हैं। ये दो मीडियम साइज़ की मैंने प्याज ली है, इनको हम बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। प्याज को हमने चॉप कर लिया है। अब ये लिए हैं मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर, इनको मोटा मोटा काट लेंगे क्योंकि हमें टमाटर की प्योरी बनानी है। जैसे मैं मोटा मोटा काट रहा हूँ, ऐसे इसमें दो हरी मिर्च डाल के टमाटर की हम प्योरी बना लेंगे। और ये मैंने डेढ़ सौ ग्राम ली है हरी मटर। मटर थोड़ा हम ज़्यादा ही लेंगे क्योंकि हम मटर पुलाव बना रहे हैं। लीजिए चावलों को भीगे हुए दस मिनट हो गए हैं। अब हम चावलों का पानी ड्रेन कर देंगे, सारा पानी निकाल देंगे। चावलों का पानी हमने निकाल दिया। आइए हम मटर पुलाव बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कुकर चढ़ा देंगे गैस पे। कुकर हमारा गर्म हो गया। अब इसमें हम तेल डालेंगे। ये एक बड़ा चम्मच मैंने तेल डाल दिया है। ये मैंने लिया है जीरा, एक चम्मच डाल रहा हूँ मैं इसमें जीरा, और जीरे को हम थोड़ा सा ब्राउन होने देंगे। जीरा हमारा ब्राउन हो गया है। आइए अब इसमें हम डालते हैं प्याज। ये जो हमने प्याज चॉप करी थी वो डाल दी है। अब प्याज को हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भूनते रहेंगे। देखिए प्याज हमारी गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब इसमें हम टमाटर की प्योरी डालें थे, जो हमने टमाटर की प्योरी बनाई थी। टमाटर की प्योरी हमने इसमें डाल दी है। अब प्याज और टमाटर को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इसको एक से दो मिनट के लिए हम हाई फ्लेम पे भूनेंगे, जिससे टमाटर हमारे थोड़े सॉफ्ट हो जाएं। एक से दो मिनट हमारे हो गए हैं टमाटर को भूनते हुए और टमाटर हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं बिल्कुल। आइए अब इसमें हम मसाले डालना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम डालेंगे धनिया पाउडर। ये मैंने लिया है धनिया पाउडर, डेढ़ चम्मच डाल रहा हूँ मैं इसमें धनिया पाउडर। ये मैंने लिया है हल्दी पाउडर और वन फोर्थ चम्मच डाल रहा हूँ मैं हल्दी पाउडर। ये लिया मैंने गरम मसाला और आधा चम्मच डाल रहा हूँ मैं इसमें गरम मसाला। और ये लिया है मैंने नमक। नमक हम डालेंगे टेस्ट के अनुसार, जैसा आपको पसंद हो उस हिसाब से आप अपने अनुसार डालें। बाकी मैंने इसमें डेढ़ चम्मच डाल दिया है। अब हम मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इनको एक से दो मिनट के लिए हम भून लेंगे, जिससे मसालों का जो कच्चापन होता है वो चला जाए, बाकी कच्चे मसालों की हमें महक ना आए। मसालों को भूनते हुए हमारे एक से दो मिनट हो गए हैं। मसाले हमारे भुन करके बिल्कुल तैयार हैं। अब इसमें हम डालेंगे मटर और मटर डाल करके हम मसालों को फिर से एक से दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पे भून लेंगे, जिससे मटर भी हमारी थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। लीजिए मसाला हमारा बन करके बिल्कुल तैयार है। अब इसमें हम चावल डालेंगे। जो हमने चावल भिगो कर रखे हुए थे वो हमने सारे चावल इसमें डाल दिए हैं। अब चावल डाल करके हम चावलों को मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे।
अब इसमें डालेंगे हम पानी। पानी हमें डेढ़ गिलास डालना है। याद रहें, जब भी हम पुलाव बनाएँ तो हमें जितना हम चावल ले रहे हैं उसका हमें डेढ़ गुना पानी डालना है। यानी अगर हमने एक गिलास चावल लिया है तो डेढ़ गिलास पानी डालना है। पानी डालने के बाद चावलों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और कुकर में हम दो सीटी लगवाएँगे। दो सीटी आते ही गैस को हम बंद कर देंगे और कुकर का प्रेशर खुद से ही हम रिलीज़ होने देंगे। कुकर का प्रेशर हमारा रिलीज़ हो गया है, आइए देख लेते हैं। देखिए कितने बढ़िया हमारे मटर पुलाव बने हैं, एकदम से बिल्कुल खिले खिले बने हैं। मटर पुलाव की रेसिपी बिल्कुल बन करके रेडी है। आप गर्मा गर्म मटर पुलाव को दही के साथ सर्व करें। मटर पुलाव की रेसिपी आपको मेरी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताएँ। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो आइए अब आपको मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक और बढ़िया रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.